दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं पंजाब नेशनल बैंक के न्यू एटीएम कार्ड को एक्टिवेट कैसे करते हैं, पिन कैसे बनाते हैं, ये प्रोसेस हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप करके। तो दोस्तों मेरा पीएनबी का ये न्यू एटीएम कार्ड आया है, तो इसे एक्टिवेट कैसे किया जाता है ये प्रोसेस हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो दोस्तों पीएनबी के न्यू एटीएम कार्ड को आपको एक्टिवेट करना है तो आपको पीएनबी की एटीएम मशीन से ही एक्टिवेट करना होगा, अदर बैंक की एटीएम मशीन से आप एक्टिवेट नहीं कर सकते, इस बात का आपको ध्यान रखना है। क्योंकि जिस बैंक का हमारा एटीएम कार्ड होता है उसी बैंक की एटीएम मशीन में हमारा एटीएम कार्ड एक्टिवेट होता है। तो दोस्तों हमें पीएनबी की नज़दीकी एटीएम मशीन पे जाना होगा एक्टिवेट करने के लिए। और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए। अब दोस्तों आपको अपने नज़दीकी pnb ATM मशीन पे जाना है एक्टिवेट करने के लिए।
pnb ATM machine पे आने के बाद में दोस्तों हमें कार्ड को इस तरह से एटीएम मशीन के अंदर डालना होगा। कार्ड को एटीएम मशीन में डालने के बाद में यहाँ पे प्रोसेस हो रही है तो हमें वेट करना है। और दोस्तों हमें कार्ड को तब तक एटीएम मशीन से रिमूव नहीं करना है, बाहर नहीं निकालना है जब तक हमारी प्रोसेस कंप्लीट ना हो जाए। अब दोस्तों हमें न्यू एटीएम कार्ड को चालू करना है, एक्टिवेट करना है, तो आपको क्रिएट चेंज पिन पे क्लिक करना है, जो आपको रेड बॉक्स में यहाँ पे दिखाई दे रहा है क्रिएट चेंज पिन, तो इस पे क्लिक करना है। क्रिएट चेंज पिन का ऑप्शन आपको नहीं मिल रहा है तो आपको ग्रीन पिन का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको ग्रीन पिन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको क्रिएट चेंज पिन पे क्लिक करने के बाद में एटीएम के डिस्प्ले पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, ओटीपी जनरेशन और ओटीपी वैलिडेशन। तो यहाँ पे हमें पहले ओटीपी जनरेट करना होगा हमारे अकाउंट के साथ लिंक मोबाइल नंबर पे। तो हमें फर्स्ट वाला ऑप्शन है ओटीपी जनरेशन, तो इस पे ओटीपी जनरेशन वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करना है, इस बटन पे, फर्स्ट वाले बटन पे यहाँ पे क्लिक करना है। ओटीपी जनरेशन पे क्लिक करने के बाद में प्रोसेस हो रही है तो यहाँ पे हमें वेट करना है। अब दोस्तों हमारे अकाउंट के साथ लिंक मोबाइल नंबर पे हमें ओटीपी सेंड कर दिया गया है यहाँ से। अब हमें एटीएम कार्ड को एटीएम मशीन से रिमूव कर लेना है, बाहर निकालना होगा। कार्ड को एटीएम मशीन से रिमूव कर लेना है, बाहर निकालना है। बाहर निकालने के बाद में हमारे अकाउंट के साथ लिंक मोबाइल नंबर पे ओटीपी प्राप्त होगा। तो ओटीपी प्राप्त होने के बाद में फिर से हमें एटीएम कार्ड को इस तरह से एटीएम मशीन के अंदर डालना है। कार्ड को एटीएम मशीन में डालने के बाद में यहाँ पे वेट करना है, प्रोसेस हो रही है, सेम प्रोसेस होगी, तो यहाँ पे हमें वेट करना है। अब दोस्तों एटीएम की डिस्प्ले पे काफ़ी सारे ऑप्शन मिल गए हैं, तो यहाँ पे आपको फिर से क्रिएट चेंज पिन पे ही क्लिक करना होगा या फिर आपको ग्रीन पिन पे क्लिक करना है। ग्रीन पिन का ऑप्शन आ रहा है तो यहाँ पे आपको रेड बॉक्स वाले यहाँ पे क्रिएट चेंज पिन पे क्लिक करना है। क्रिएट चेंज पिन पे क्लिक करने के बाद में फिर से आपके सामने सेम वही ऑप्शन आ गया है दो एटीएम की डिस्प्ले पे, ओटीपी जनरेशन और ओटीपी वैलिडेशन। तो हमने ओटीपी जनरेट पहले कर लिया है। अब दोस्तों आपको ओटीपी वैलिडेशन पे क्लिक करना है, जो सेकंड वाला ऑप्शन है ओटीपी वैलिडेशन, इस पे क्लिक करना है। ओटीपी वैलिडेशन पे क्लिक करने के बाद में आपके अकाउंट के साथ लिंक मोबाइल नंबर पे जो ओटीपी प्राप्त हुआ था वह ओटीपी यहाँ पे आपको एंटर करना है, जो आपको मोबाइल के स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। जो रेड बॉक्स में ओटीपी है ये इस तरह से आपके अकाउंट के साथ लिंक मोबाइल नंबर पे जो ओटीपी प्राप्त हुआ है वह यहाँ पे आपको एंटर करना है। जो भी ओटीपी प्राप्त हुआ है वह यहाँ पे आपको एंटर करना है, बाद में यस पे क्लिक करना है। तो इस तरह से जो भी आपका अकाउंट के साथ लिंक मोबाइल नंबर पे ओटीपी प्राप्त हुआ है 6 डिजिट में, यहाँ पे आपको एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद में आपको यस पे क्लिक करना है।
यस पे क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको प्रोसेस हो रही है, वेट करना है। अब दोस्तों यहाँ पे आ गया pin change, please enter your new pin. अब दोस्तों जो भी आपको अपने न्यू एटीएम कार्ड का पिन कोड बनाना है वह यहाँ पे आपको इंटर करना है 4 डिजिट में। जो आपको परमानेंट पिन कोड होगा वह यहाँ पे आपको इंटर करना है। जो 4 नंबर का पिन नंबर होता है वह यहाँ पे आपको इंटर करना है। इस तरह से पिन नंबर इंटर करने के बाद में फिर से आपके एटीएम की डिस्प्ले पे आ गया pin change, please re enter your new pin. फिर से वही पिन कोड यहाँ पे आपको डालना है कंफर्म के लिए, जो आपने पहले डाला था 4 डिजिट में पिन कोड, 4 नंबर का जो पिन नंबर आपने बनाया है वह यहाँ पे आपको फिर से कंफर्म के लिए डालना है। अब दोस्तों प्रोसेस हो रही है तो यहाँ पे आपको वेट करना है। अब एटीएम की डिस्प्ले पे आ जाएगा पिन चेंज सक्सेसफुली। तो इस तरह से आप देख सकते हो पिन चेंज सक्सेसफुली आ गया एटीएम की डिस्प्ले पे, आपका न्यू एटीएम कार्ड चालू हो गया है। अब दोस्तों आप एटीएम कार्ड को कहीं पे भी यूज कर सकते हो, एटीएम कार्ड से पैसे निकाल सकते हो। और दोस्तों आपको एटीएम कार्ड को एटीएम मशीन से रिमूव कर लेना है, बाहर निकाल लेना है। अब दोस्तों आपको न्यू एटीएम कार्ड से पैसे निकालना है तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो का लिंक डाल दूँ।